करते हैं सबसे पहले पहली प्रोसेस से। एंड तो पहला प्रोसेस है गेट इनफ स्लीप, यानी कि आपको पर्याप्त मात्रा में नींद लेना चाहिए। मैं गुरुकुल में दो बच्चियों से मिला, उन्होंने बताया कि वो बहुत जोश में हैं और अभी सिर्फ पाँच छः घंटे सो रही हैं या छः घंटे भी नहीं सो रही हैं। तो उसमें मैंने देखा कि कुछ दिन के अंदर बिहेवियर चेंज आने लगा, जैसे नौशिया, जैसे फॉरगेटनेस यानी कि कुछ भूल जाना, पड़ी हुई चीज को ज्यादा देर तक रिसाइड ना कर पाना, थकान महसूस होना, दिन में तीन चार बजे के आसपास बहुत ड्राउजी यानी लाइब्रेरी में बैठे हैं लेकिन नींद सी आ रही है। तो याद रखना जो स्लीप है यानी नींद हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। सबको डांट कर आया हूं और हमारे यहाँ गुरुकुल में तो ये है कि जो संडे को ज्यादा सोएगा वो मेरा फेवरेट स्टूडेंट है। नींद हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट सेगमेंट होता है। अगर आप मेमोरी को इन्हेंस करना चाहते हैं तो कभी भी छह से सात घंटे आप मिनिमम नींद तो सात घंटे तो आप लेंगे ही लेंगे नींद, ये आपको ध्यान रखना। और नींद भी आपकी एक ऐसी होनी चाहिए, टुकड़ों में नहीं होनी चाहिए, उसमें रेम साइकिल यानी रैपिड आई मूवमेंट होना चाहिए, तभी आपकी मेमोरी यहां पर आगे बढ़ पाएगी। याद रखिएगा कि नींद का हमारे मेमोरी से बड़ा अच्छा संबंध है। तो नींद क्या होता है? नींद यानी स्लीप को बोला जाता है अनकॉन्शियस मेडिटेशन। लिख लीजिए स्लीप की परिभाषा। स्लीप को बोला जाता है अनकॉन्शियस मेडिटेशन, यानी अचेतना में किया गया ध्यान ही नींद है। अगर अच्छी नींद आपको आ जाती है तो जितना भी थॉट प्रोसेस आपका दिन भर गया है, ब्रेन उसकी प्रोसेसिंग करता है। ब्रेन जो है क्या करता है, उसको प्रोसेस करता है और ये देखता है कि कौन सी इंफॉर्मेशन मेरे काम की है, कौन से काम की नहीं है, और उसको फिर वो लॉन्ग टर्म मेमोरी में भेज देता है। हमारी मेमोरी दो टाइप की होती है, short term memory and long term memory. तो हमें क्या करना है, हमारे लिए कौन से काम की है, और वो है लॉन्ग टर्म मेमोरी, राइट। तो आपको ब्रेन को पर्याप्त समय देना पड़ेगा कि वो अपनी इंफॉर्मेशन को प्रोसेस करे। सोने से शुरुआत की है, अंत में आपको जगा दूंगा। दूसरा है recommendation amount sleep for the optimal brain function. तो आपको सात घंटे आठ घंटे की नींद लेनी चाहिए, इसमें कोई शर्म वाली बात नहीं है। आप ईमानदारी से सात आठ घंटे अगर पढ़ते हैं, फोकस होकर पढ़ते हैं, आपके सिलेक्शन के लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हम बात करते हैं, जैसे हमारे यहाँ गुरुकुल में अगर आप आएंगे तो गुरुकुल में आप देखेंगे सुबह का ब्रेकफास्ट हमने डिसाइड कर रखा है, मेन्यू हमने डिसाइड कर रखा है। ओमेगा थ्री फैटी एसिड का हम बहुत ध्यान रख रहे हैं, यानी आप क्या खाएंगे, कितने ग्लास पानी पिएंगे, डायरी में मेंशन करना पड़ता है। उसमें ग्लास की फोटो बनी हुई है और मैं आप मैं हॉस्टल जाकर ग्लास का साइज देखता हूं, उसमें आपको मेंशन करना होता है कि मैंने इतने ग्लास पानी पिया, इतने बजे ये खाया। क्लास के ब्रेक में आपको छोटे से डिब्बे में कुछ चीजें हम बताते हैं वो रखना पड़ता है, आपको एक वाटर बॉटल कैरी करना पड़ता है, उसमें ग्लूकोज कैरी करना पड़ता है। ये सारी चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ब्रेन फंक्शन सही से काम कर सके इसके लिए हेल्दी डाइट बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो मेंटेन योर हेल्दी डाइट की अगर हम बात करेंगे तो ब्रेन बूस्टिंग फूड्स जैसे इसमें आप अखरोट और बादाम, राइट, यानी ओमेगा थ्री फैटी एसिड बहुत इंपॉर्टेंट है। ओमेगा थ्री फैटी एसिड आपके ब्रेन फंक्शन को बढ़ा देता है। जैसे आप छोटे से डब्बे में रात में भिगोकर बादाम और अखरोट रख सकते हैं, थोड़ा से किशमिश भी रख सकते हैं। जैसे ही आप पढ़ाई करने लगे 45 मिनट्स के ऊपर जैसे ही आप जाते हैं तो वहां पर आप थोड़ा सा उसको खाएं और पानी पी लें। इससे क्या होता है, आपके ब्रेन को ओमेगा थ्री फैटी एसिड, इसको सामान्य भाषा में ब्रेन फूड भी कहा जाता है, दिमाग का खाना है। ओमेगा थ्री फैटी एसिड हमारे ब्रेन फंक्शन को कई गुना बढ़ा देता है, याद रखिएगा। तो आपको इस तरह का खाना खाना चाहिए। दूसरा हाइड्रेशन, जैसे हमारे यहां गुरुकुल में अगर आप आएंगे तो गुरुकुल में आपको वाटर बॉटल लाना कंपलसरी है। बैग दिया गया, वाटर बॉटल लाना कंपलसरी है। बिना पानी की बोतल के आप यहां क्लास में नहीं आएंगे। उसका एक बहुत बड़ा फंक्शन है, क्योंकि हम गुरुकुल में लगातार एक्टिव लर्निंग कराते हैं। एक्टिव लर्निंग, पूरा जो कोचिंग इंडस्ट्री है उसमें मैक्सिमम बच्चे पैसिव स्टडी करते हैं। पैसिव का मतलब होता है टीचर कुछ बोल रहा है, हाँ बोलते रहो, नोट डाउन कर लेंगे, घर जाके पढ़ लेंगे। नहीं, हमारे यहाँ जो है वो बहुत फोकस करके टीचर के साथ डिस्कशन करके पढ़ाया जाता है और जैसे ही लेक्चर खत्म होता है वैसे ही टेस्ट शुरू हो जाते हैं। तो यहाँ पर इसको हम लोग बोलते हैं एक्टिव स्टडी, क्योंकि क्लास का टाइम आपको निचोड़ कर बाहर करना है। जैसे ही लेक्चर खत्म होते हैं तुरंत टेस्ट प्रोसेस हो जाता है, आपको तुरंत टेस्ट देना होता है, ऐप पे टेस्ट लाइव हो जाता है। तो ये जो प्रोसेस है लगातार उसके ऊपर डिस्कशन होते हैं, तो स्टूडेंट को क्लास में बहुत एक्टिव रहना पड़ता है। हमारे ब्रेन को हमारी पूरी एनर्जी का, जो हमारा दिमाग है, इसको पूरे सिस्टम की एनर्जी का 20% अकेले चाहिए। ये सुपर मशीन है, तो इस सुपर मशीन को काम करने के लिए जबरदस्त फंक्शन चाहिए। और हमारे बॉडी में जो फैट, कार्बोहाइड्रेट है, उसको डिसॉल्व करने के लिए पानी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जब भी आप पढ़ाई करने बैठे, पानी सिप सिप करके पीते रहें, या हर 45 मिनट में आपकी बॉडी में एक पर्याप्त मात्रा में लिक्विड जाना ही चाहिए। लिख लेंगे आप। अगर आप पानी बहुत देर तक नहीं पीते हैं तो आपको मैंने क्लास में कई बार गुरुकुल में ये बोल रखा है, वहां पे तो ग्लासेस मेंशन है, इतने ग्लास मिनिमम आपको पानी पीना ही।